क्योंकि प्राख्य मैंने खाई नहीं तास्तिम कहीं मजदार सा नास्ता करेंगे तुझे तुझे है कौन मैं हूँ कौन मैं राणा फ्रम हर्याना सुर्ण सबसे अलग होने वाला जितने आज तक व्लोग रहे हैं क्योंकि इस व्लोग की स्टार्टिंग मैं कर रहा हूं शाम से रात से रात हो रखिया और व्लोग की स्टार्टिंग क्यों कर रहे हैं क्योंकि अभी हम निकल रहे हैं जो मैंने पिछली व्लोगों में बताया था आपको की गाने की शूटिंग है शूटिंग पे चाहेंगे कल की शूटिंग है और हम निकलेंगे अभी देखते हैं पहले डिसाइड हो रहा है कौन-कौन जा रहे हैं मैं भी खाना खा रहे हैं तो वैज अभी निकल रहे हैं एक बैगी रहा एक बैगी रहा मम्मी कित मम्मी जा लिए बुम्मी तो जीना पगड़गी तो वाइज यह नहीं जा रहे अभी पापा भी नहीं जा रहे भबी ट्रेवल नहीं कर सकती एड़ भाई दी है और पापा कुछ कल काम है बैंक में तो पापा जाएगा बैंक में कर लिए तो गर कोच लेते हैं और अभी यह जानली मार मुझाते हैं आप एंगल आप यह जाएगा थे जाएगा श्यादन में आ जाएगा यह जाएगा बैंक में अच्छाव इसका नाम नाए लेकस्टील मुटी चल्कशिकर नी लगती इसके आद देखकते हैं अधा भूषिवर है नहाज भूषिभ कर्तू थोड़ गुष्जा और पुजली बढ़िया आप पहले अपना फेस को दिखाए कोई बात ना वाल पेपर पर लगा रहा है खामने पुजली तरह भोटो इस तो नहीं थंद मैं इस से लेट गए भी हाँ तो तो आपकेंग हो रही है गाडियों की तो गाइज निकल लिया है अभी नजब कड ग्रोस किया है पेट्रल मैं पेले डलबा के फुल खर ली गाड़ी एंड बाई है हमारे साथ गाड़ी में और मैं बाकी गाड़ी का लिए किसी को आना हो तो पटा पटा आज़ो भाई और दीदी और दीजोर ममी सारे दूसरी गाड़ी में जा चुके हैं तो आगे चल रहे हम से और लोकेशन हमारी रहेगी फत्याबाद फत्याबाद या सिर्शा पता निया में कोई कंफर्म निये लोकेशन का वाट की सोंग मज़ेदार है गाना अभी भी वही चल जा था गाड़ी में भी तो अब भी रास् अब कि अब तो कोई निदू इंद का कोई चक्र है नहीं अब असकी निज्वाइ करते हुए जा रहे हैं रोड बिलकुन सुंसान है खली रोड है रात का यह फायदा होगा और फोग नहीं मिली सबसे अची बात ही होगे ट्रेवल रात में करने का यही फायदा है कि आपको ट्राफिक नहीं मिलेगा सबसे डर थामें की रात में फोग ना मिल जाए फोग जरा भी नहीं है तो गाइस यह देखिए जरा भी फोग यह और गाड़ी असी नब्बै तो गाइस मदीना वाले टोल टैक्स पे पहुंच गये हैं कौन-कौन है यास पे कोमेंट करके तो उनका पता नहीं कहां है पहुंच चुके हैं वो बहुत ठंड है भाई यहां तो हालत खराव हो रहे हैं तो उदर गाड़ी घड़ी कर रखी है उनको चाय बोला है तो एक बंदे एक ओर टोल आज़ा भाई तो गाइस यह वाला आ गया हिसार एरपोर्ट रोड इतर मक्या में जाना सिद्धा तो गाइस यह फत्याबाद के पास मेहनुमान की मुर्थे बताना वही कुमेट करके कौन सा मंदिर था यह सुगया आसमा सुगया आसमा सो गई है सारी मंजिले सो गया है रस्ता काड़ी वाले वी सो रहे हैं इस पहुचने वाले हैं और लोकेशन थोड़ी सी बचिया है 20-25 मिनिट का रस्ता बचा हुआ है तो गाइस पहुच गए यह भाई समाल रखा है यह मैंने अपना बैग ले लिया अब एंट्री करें होतल में तो वहीं नगन लगा रखिया रान खातर है अब जाम होई तो यह दो अब इस उटता कर लोग आइस हो रहे हैं तो वाइस गुड़ ओनिंग हो गया और मज़ेदार नींद आई अब यह ठाओं चास्ट तो जब आई नहाने का टाइम आगया है भी नहता हो और फिर मिलते हैं नहाने के बाद तो गाइज नहाद हो के हो गया रैड़ी और अभी जाएंगे सीधा शूट पे ऐसे शूट पे फ्लाइट में वैट की जाएंगे अपने जाएंगे जाएंगे पहले खाना बाद में काम दूजा बाद में काम दूजा चलो तो वाइस अपनी पैकिंग हो गई है बैक टांग लिया है करेंगे क्योंकि जो सोंग आएगा उस टाइम पर यह वाल जो नेक्स्ट अमारा रहेगा जब सोंग आने काईगा उससे एक दिन पहले आम यह वाल व्लोग डालेंगे बाकि यह चीज़े हाइड रहेंगे आपकी तो गाना मैं कह रहा हूं बहुत ही मजएदार है इतना रहे है कि मतलब लाइक बीट उसकी सुन लोग है ना अंत अंत ओसम तो अभी करते हैं व्लोग को एंड शाम का टाइम हो गया है और मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में देखते हैं रात में यहीं रुकें या फिर घर जाएंगे वापिस तो जैसा भी होगा आपको नेक्स्ट लोग में पता चल ली जाएगा वो तो वह वालव लोग तो हम शूट करेंगे अल्रेड़ी तो यहां पर और भी शूटिंग हो रही है उदर गेहूं में जाके वह साथ प्रिवेडिंग या प्रोवेडिंग जो भी है वह हो रहा है तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में जाई लोग में टी जाए दूट वालव यहा थाई नेक्स्ट वालव decentralized वह है जालव बाएगा प्रोवेड़ींग ढाके वहां जाएगा यहां जाई यहां ईूट रिवा है वहाई वालव शूट रिवालव टूवा यहां बाएगगा ईूट टुट लाएगा बाएगा एए